श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। प्रदोष व्रत में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। प्रदोष व्रत को त्रयोदशी के दिन रखा जाता है। प्रत्येक महीने में दो प्रदोष व्रत होते हैं। सोमवार को आने वाले प्रदोष व्रत को सोम प्रदोषम या चंद्र प्रदोषम भी कहा जाता है। प्रदोष व्रत अन्य दूसरे व्रतों से अधिक शुभ एवं महत्वपूर्ण माना जाता है। मान्यता है ये भी है कि इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से सभी पापों का नाश होता है एवं मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत रखने या दो गायों का दान करने से भी यही सिद्धि प्राप्त होती है एवं भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। सोम प्रदोष व्रत को करने से मनुष्य में सुविचार और सकारात्मकता आती है। तो चलिए जानते हैं अप्रैल माह में पड़ने वाले सोम प्रदोष व्रत की तिथि के बारे में, त्रयोदशी तिथि के बाद बारे में और पूजन मुहूर्त के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की जानकारी के लिए आज ही मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। सोम प्रदोष है 20 अप्रैल 2020 दिन सोमवार को। त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 20 अप्रैल 2020 दिन सोमवार को सुबह बारह बजकर बयालीस मिनट पर और समाप्ति होगी 21 अप्रैल 2020 दिन मंगलवार को सुबह तीन बजकर ग्यारह मिनट पर। पूजन का मुहूर्त रहेगा 20 अप्रैल 2020 दिन सोमवार को शाम के छह बजकर पचास मिनट से नौ बजकर दो मिनट तक। कुल अवधि होगी दो घंटे बारह मिनट की। तो ये थी जानकारी सोम प्रदोष व्रत की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।